Hi friend, welcome to my channel SK Sonu Tech World. Friend, आप सभी को बता दूं कि अगर आप JP University के छात्र एवं छात्रा हैं तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी अपडेट निकल करके सामने आई है। चाहे आप स्नातक के हो, चाहे आपका पीजी है, चाहे आपका कोई और कोर्स क्यों नहीं हो। चलिए, क्या कुछ अपडेट निकल करके सामने आया है इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको विस्तार से एक एक करके बता देता हूं। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड, आप यहां पर देख पा रहे होंगे कि शनिवार को युवा शक्ति संघर्ष मोर्चा के एक प्रतिनिधि मंडल ने जयप्रकाश विश्वविद्यालय के कुलपति परमेंद्र कुमार वाजपेयी से मिलकर स्नातकोत्तर सत्र 2022 सेकेंड एवं थर्ड सेमेस्टर का परीक्षा फल प्रकाशन व सत्र 23-25 के नामांकन को आरंभ करने तथा विभिन्न छात्र समस्याओं को लेकर ज्ञापन दिया। संबंधित मुद्दों पर गहनतापूर्वक विचार करते हुए कुलपति ने एक डेढ़ माह के अंदर सभी समस्याओं के निदान का सकारात्मक आश्वासन दिया। युवा शक्ति संघर्ष मोर्चा के अध्यक्ष अमित नयन ने कुलपति को अवगत कराते हुए कहा कि मई के महीने में स्नातकोत्तर की परीक्षा आयोजित हुई थी। देखते देखते सितंबर आ गया, लेकिन अभी तक परीक्षा फल का प्रकाशन विश्वविद्यालय द्वारा नहीं किया गया है। इससे विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में बैठने की इच्छा रखने वाले छात्र छात्राओं के सुनहरे भविष्य के दिशा में अवरोध उत्पन्न हो रहा है। इस मौके पर संघर्ष मोर्चा के महासचिव सदाब अहमद मजहरी, उपाध्यक्ष सरताज खान, सुमित कुमार इत्यादि मौजूद थे। तो फ्रेंड, यहाँ पर आपने देखा कि एक से डेढ़ माह के अंदर आप सभी का जो भी समस्या है उसको समाधान कर लिया जाएगा, जैसा कि JP University के कुलपति प्रोफेसर परमेंद्र कुमार वाजपेयी का कहना है। अब यह आगे देखना होगा कि यह एक से डेढ़ माह में कितना समस्या का समाधान करते हैं, क्योंकि आप सभी को मालूम होगा कि JP University के कथनी और करनी में बहुत ज़्यादा का फर्क होता है। आप सभी देखते हैं कि लगातार छात्र संघ JP University के कुलपति से मिलता रहता है। JP University के कुलपति लगातार आश्वासन देते हैं कि इतना दिन में क्लियर हो जाएगा, इतना दिन में रिजल्ट जारी हो जाएगा, इतना दिन में नामांकन हो जाएगा, लेकिन ऐसा भी होता नहीं है। लेकिन एक बार फिर से आश्वासन मिला है कि डेढ़ माह के अंदर आपके जो भी समस्या है उसकी समाधान की जाएगी। अब आगे देखना होगा कि क्या कुछ अपडेट निकल करके सामने आता है। आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दें ताकि आने वाली सभी महत्वपूर्ण अपडेट आप सभी को सही समय से मिल सके। चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।